Hello friend, welcome to our YouTube channel Kavita Murti creation. आज हम oxidised ring बनाने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें जो जो सामान चाहिए वो आप देख लीजिए। इसके लिए मैंने एक मेरे पास जो पुरानी अंगूठी पड़ी हुई थी उसको लिया है और और एक छोटे साइज़ में मिरर चाहिए आपको, और फेविक्रिल का ग्लू और क्ले। मैंने यहाँ क्ले के जगह पे एमसील एक आता है चिपकाने वाला, उसको हमने लिया है। आपके पास अगर सिल silpkar clay हो या फेविक्रिल का क्ले कोई भी, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ एमसील का यूज किया है। तो सबसे पहले आपको क्ले को गोल करके उसके बाद उस पर ग्लू लगा दीजिए और जैसे मैंने दिखाया है वैसे यूज कीजिए। उस पर मिरर लगाइए, उसके बाद हल्का हल्का उसका लंबा पतला करते हुए जैसे मैं दिखा रही हूँ, और ऐसे चिपक जाता है इसलिए हल्का सा पाउडर लेके ताकि चिपके ना, और पतला करते जाइए। और अब ग्लू लगा के चारों तरफ से उसको लगा दीजिए। इससे जो मिरर है आपका वो निकलेगा नहीं, इससे अच्छे से उसको चिपका दीजिए। और फिर वैसे ही पतला करते जाइए और ग्लू लगा के उसको चिपका दीजिए। और अपने हिसाब से जो डिज़ाइन आपको अच्छा लगे वैसे कीजिए। बचे हुए एक्स्ट्रा जो है उसको काट लीजिए कटर से और अच्छे से उसको चिपका दीजिए। और अब उस पर डिज़ाइन बनाइए, आपको जैसा अच्छा लगता हो। मैंने जैसे बना है डिज़ाइन, आप वैसे भी बना लीजिए जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको वीडियो में।
और ऐसे मैंने पूरी तरह से डिज़ाइन बना लिया है। आप देख लीजिए जैसे मैं बना रही हूँ। और अब मैंने अच्छे से डिज़ाइन बना लिया है। अब अब अपनी अंगूठी को लीजिए और उस पर हल्का सा ग्लू लगा के और अपना एमसील जो है उसको चिपका लीजिए अच्छे से। और फिर उस पर ग्लू लगाइए और जो मैंने डिज़ाइन बनाया है क्ले से उसको लगाइए। जैसे दिखा रही हूँ मैं आपको वीडियो में, उसको बीच से सेट कर लीजिए अच्छे से, दबाते हुए चिपका दीजिए उसको ताकि निकले ना। और फिर चारों तरफ से ग्लू लगा दीजिए। और ये मेरी रिंग बन गई है। अब इसको ड्राई होने दीजिए, एक दो घंटे में अच्छे से ड्राई हो जाता है। उसके बाद हम कलर करेंगे। अब ये अच्छी तरह सूख गई है, तो अब हम इसको पहले ब्लैक कलर से पूरी तरह कलर कर लेते हैं। अच्छी तरीके से चारों तरफ कलर कर लीजिए। और यहाँ मिरर पे लग गया था जो कलर, उसको अच्छे से कपड़े से पोंछ लीजिए और साफ़ कर लीजिए। उसको गीला में ही साफ़ कीजिएगा, जब कलर सूख जाएगा तो उसको छुड़ाना थोड़ा दिक्कत होगा, इसलिए पहले ही मैंने साफ़ कर लिया है। आप अच्छे से कीजिए ताकि मिरर पे लगे ना, और लग जाए तो उसको साफ़ कर लीजिए। ये मैंने साफ़ कर लिया है अच्छे तरीके से। और अब इसको सूखने दीजिए थोड़ा सा कलर को चारों तरफ से, पीछे भी कर लेते हैं, उसके बाद सूखने देते हैं।
और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपके मन में सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट करके पूछिए। और ये मेरी इसका ब्लैक कलर सूख गया है। अब इसके ऊपर मैंने सिल्वर सिल्वर कलर था मेरे पास फेविक्रिल का, उसको हल्का हल्का हाथ से लगा दीजिए। अगर आपको, मेरे पास जो था लिक्विड में था, आपके पास अगर पाउडर है तो और अच्छा है, मेरे पास लिक्विड में था इसलिए मैंने उसी से किया है। इसको अच्छे तरीके से हाथ से लगा लीजिए। और ये मेरी अंगूठी बन गई है, बताइए कैसे लग रही है। अरे अब देखिए पहनने के बाद ये ऐसे लगेगी, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी अंगूठी। और ये देखिए कैसा लुक आया है इसका। Thanks for watching.